मुख्यमंत्री भुपेश बगेर ने आज महाशिवरात्रे के पर्व पर राजधाने राइपूर के महादेव घार स्थे खटकेश्वर महादेव मंदिर में पूजा अर्चना कर प्रदेश वासियों के लिए सुख सम्रिधी की काम ना की इस अवसर पर 36 गर राज्य खनिज विकास निगम के अत्यक्ष गिरिश देवांगन और महापौर राइपूर एजास धेवर भी उपस्थित थी महाशिवरात्रे के अवसर पर मंदिर में विशेश साज सज्चा की गई थी मुख्यमंत्री ने मंत्रोच चार के बीच भगवान शिव के अराधना की इस अवसर पर उन्होंने प्रदेश वासियों को महाशिवरात्रे परवकी बधाई और शुबकामनाई दे सिवालय हैं आज विशेश रूप से उन्हें सजाय गया है और सज्धालू पजारों के तादात में पत्रिक दिवालय में सिवालय में जा रहे हैं और अपने मुख्यमंना पूरी कर रहे हैं मैं सबको बहुत बहुत बढ़ाई जाए हैं लोग सभा में कृशी मामलों की स्थाई समीती ने योजना की सराहना करती हुए सुझाओ दिया है कि 36 गर सरकार की तरहा ही किसानों से मवेशियों की गोबर खरीदी की ऐसी ही योजना पूरे देश के लिए शुरू की जानी चाहिए थाई समीती ने केंद सरकार को दिये अपने सुझाओं में कहा है कि किसानों से उनके मवेशियों का गोबर्ग खरीदने से उनकी आय में बढ़ोतरी होने के साथ साथ रोजगार के नए अवसर बढ़ेंगे जैविक खेटी को प्रोचसाहन मिलेगा और आवारा मवेशियों की समस्या का भी समाधान होगा इसके बारे में मुख्यमंत्री बगेल ने कहा कि राज सरकार की योजना की देश में सरहना हो रही है यह प्रदेश के लिए गर्व की बात है गोधन्या योजना से सब को लाब हो और पूरे देश के लिएक मॉडल बनेगा है अगर पूरे देश में इस मॉडल को एडाप्ट करते हैं तो निशित रूसे गवपालकों को एक सपोर्टिंग होगा और जिससे की जो मवेशि सड़कों में दिखते हैं उसमें भी कमी आएगा जो खेती करते हैं खेती को नुक कि 36 गड़ की तरहा देश भर में योजना लागू हो मुखे मंत्री बखेल ने कहा यह प्रदेश के लिए गर्व की बात है धर्मस्व मंत्री तामर्धवत साहुनी आज महाशिवरात्री के पावनवसर पर नेवई स्थित शिव मंदिर में पूजा अर्चना कर प्रदेश वासियों की सुख सम्रिथी वह खुशाली के लिए प्रार्थन किया